नमस्कार दोस्तों, मैं Baburam Patel आप सबका अपने YouTube channel biology zone में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम अपने टॉपिक में लेकर के आए हैं फंजाई, कवक। दोस्तों, हम आपसे क्षमा चाहते हैं क्योंकि हम इस समय थोड़ा सा रेगुलर वीडियो लेकर के नहीं आ पाए और आज यह हमारा कई दिनों बाद यह वीडियो है, तो थोड़ा सा कुछ ऐसी समस्या है, कुछ ऐसी दिक्कत है जिसके कारण से हम वीडियो लेकर नहीं आ पा रहे थे दोस्तों। जबकि हम लोगों की जो टीजी टीजीटी की परीक्षा है वह लगभग और लगभग इसकी डेट कब घोषित हो जाए कहा नहीं जा सकता। तो दोस्तों चलिए आज हम कवक से संबंधित बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो प्रश्न हैं उसका हम संकलन करके ले आए हैं और उम्मीद करते हैं कि यह अपने tgt biology की जो परीक्षा होने वाली है उसमें इसका काफ़ी अहम रोल रहेगा। तो दोस्तों चलिए देख लिया जाए, कवक के बारे में समझ लिया जाए। दोस्तों यहाँ हम देखते हैं कवक, फंजाई। फंजाई पढ़ें अगर इसको समान भाषा में तो फुनगी भी कह सकते हैं, लेकिन हम पढ़ते हैं क्या है, फंजाई, कवक। यह जो कवक है, फंजाई जो टर्म है, यह फंगस, टर्म फंगस, फंगस और फंग, फंजाई क्या है कि दोस्तों ये फंजाई जो है बहुवचन और जो फंगस है ये सिंगुलर अर्थात एक वचन है, ठीक है। और ये जो फंगस वर्ड है यह लैटिन भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा है दोस्तों? यह लैटिन भाषा का शब्द है फंगस, जिसका अर्थ होता है मशरूम, जिसका अर्थ होता है दोस्तों मशरूम, अर्थात फंगस का अर्थ होता है मशरूम। तो चलिए हम आपको पहले मशरूम दिखाते हैं कि यह मशरूम क्या है जो कि सेप्रोफाइटिक होते हैं। तो दोस्तों यह आप देखिए मशरूम का दृश्य। हाँ तो दोस्तों यह आप देख रहे हैं कि यह सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों पर पाया जाता है। आप देख रहे हैं कि यह जिस पर पाया जा रहा है यह उत्सर्जी पदार्थ है जंतुओं का, जिसे आप देख रहे हैं कि यह एकत्रित कर लिया गया है, ठीक है। जैसे पशुओं का जो गोबर होता है उसको एकत्रित कर दिया गया है। तो इस पर भी कुछ विषैले और कुछ अच्छे हैं। तो जो विषैले हैं उनका जो है ब्लैक ब्लैक टाइप के हैं। आप देख रहे हैं ढेर सारी संख्या में यहाँ पर ये मशरूम उगे हुए हैं। तो दोस्तों अब हम दूसरे अपने पॉइंट्स में चलते हैं कि कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है। तो दोस्तों अगला पॉइंट है कि study of fungi, study of fungi अर्थात कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है। कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी कहते हैं। और माइकोलॉजी के पिता किसको कहा जाता है दोस्तों? Father of mycology, who is the father of mycology? तो फादर ऑफ माइकोलॉजी कहा जाता है P A Michaeli. P A Michaeli को फादर ऑफ माइकोलॉजी कहा जाता है। और जबकि हम आपको बता दें डी बैरी का भी नाम आता है। अगर आप ये सर्च करेंगे गूगल पे तो डी बैरी का नाम तुरंत आ जाता है, लेकिन दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि वो मॉडर्न माइकोलॉजी के फादर कहलाते हैं डी वेरी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ फादर ऑफ माइकोलॉजी कौन है? पी ए मैकेली। इनकी एक बुक भी है, इन्होंने अपनी बुक लिखा था Nova Genera Plantarum, Nova Genera Plantarum, और इनकी यह बुक पब्लिश हुई थी सत्रह सौ उनतीस में। दोस्तों इनकी बुक सत्रह सौ उनतीस में पब्लिश हुई थी। अब थोड़ा सा ये फादर ऑफ माइकोलॉजी की हमने बात किया, तो दूसरे पॉइंट्स में हमारा जो अगला पॉइंट्स है क्या कह रहा है कि फादर ऑफ इंडियन माइकोलॉजी। दोस्तों फादर ऑफ इंडियन माइकोलॉजी किसे कहा जाता है? भारतीय कवक विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो सर ई जे बटलर। कौन है दोस्तों? सर ई जे बटलर को फादर ऑफ इंडियन माइकोलॉजी कहा जाता है। सर ई जे बटलर हो गए, पी एम ए के लिए हमने नाम लिया, और जो फंगस का अर्थ होता है मशरूम। तो ये कुछ कॉमन पॉइंट्स है दोस्तों। अगली बात आती है कि सबसे स्मॉलेस्ट फंगस कौन होता है? स्मॉलेस्ट फंगस, सबसे छोटा फंगस क्या होता है, सबसे छोटा कवक क्या है? ठीक है, तो सबसे छोटा कवक होता है ईस्ट। ईस्ट जो है सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी, जिसे आप कहते हैं सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी ईस्ट, यह सबसे छोटा कवक है। इसकी साइज दोस्तों आप देख रहे हैं three to fifteen micro millimetre into two to ten micro millimetre, तो यह इसकी साइज है ईस्ट का। तो सबसे छोटा कवक ईस्ट। सबसे बड़ा कवक ईस्ट, सबसे बड़ा कवक दोस्तों कौन सा है? लार्जेस्ट फंगस, ये है गैनोडेराइन एप्लेंटम। गैरो गैनोडेराइन एप्लेंटम ये लगभग साठ सेंटीमीटर यह लार्ज यानी बड़ा होता है, साठ सेंटीमीटर तक। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसका फिगर भी देख लिया जाता है। तो यह है गैनोडेराइन एप्लेंटम। तो दोस्तों अगले पॉइंट्स पे हम बात करते हैं कि सबसे यह जो फन, फंजाई ग्रुप है, यह लार्जेस्ट सब ग्रुप होता है आप थैलोफाइटा। थैलोफाइटा का यह सबसे बड़ा उपसमूह है फंजाई, क्योंकि आप आर एच टेकर का जो देखते हैं क्लासिफिकेशन, तो उसमें Monera, Protista, fungi, Plantae, Animalia, तो फंजाई भी एक जो है सब ग्रुप है। और यहाँ टर्म आता है फंजाई को लेकर थैलस, इसका, इसकी संरचना, इसकी बॉडी की संरचना कैसी होती है, तो हम कहते हैं जब भी नाम आता है तो थैलस नाम देते हैं। थैलस उसे कहते हैं दोस्तों कि ऐसा बॉडी, एक इनका ऐसा ऑर्गेनिज्म की बॉडी जो रूट स्टेम लीफ में डिवाइड नहीं होती है, अर्थात not differentiated into root stem and leaf, अर्थात यह जड़ तना पत्ती में विभाजित नहीं होते हैं। अगला जो पॉइंट्स है, ये जो फंजाई होते हैं दोस्तों ए क्लोरोफिलस होते हैं, अर्थात ये यहाँ लिखा है हमने कि नो क्लोरोफिल, अर्थात इनमें क्लोरोफिल नहीं होता है दोस्तों, अर्थात ये हरे नहीं होते हैं। सभी पेड़ पौधे आप जानते हैं कि उसमें क्लोरोफिल होता है, हरे होते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, ये एक क्लोरोफिलस होते हैं, इसमें कोई क्लोरोफिल नहीं होता। बात आती है कि जब क्लोरोफिल नहीं होता तो ये अपना भोजन कैसे बनाते हैं, तो इनके भोजन की जब बात आती है दोस्तों, हम आपको बता दें ये हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, परपोषी होते हैं। कैसे होते हैं दोस्तों? परपोषी, अर्थात अपना भोजन के लिए दूसरों पर आश्रित होते हैं, निर्भर होते हैं। और ये हेटेरोट्रॉफिक जो लेवल होता है इनका, ये तीन प्रकार का होता है दोस्तों। पैरासाइट भी होते हैं, ये परजीवी होते हैं, दूसरे जीवों के ऊपर ये रह करके भी अपना भोजन लेते हैं। सिम्बियोटिक दूसरे जीवों के साथ सहजीवी की भूमिका निभा करके लेते हैं। जैसे आप इसमें पढ़े होंगे माइकोराइजा कंडीशन आती है, LICHEN आता है तो LICHEN में ALGAE और FUNGI दोनों मिल जाते हैं, तो वहाँ से इनको जो है ये सहजीवी अपना संबंध प्रदर्शित करते हैं। और तीसरा किस तरीके से लेते हैं, सैप्रोफाइट्स होते हैं, अर्थात मृतोपजीवी, सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों से ये अपना भोजन लेते हैं। पहला हमने बताया एक पैरासाइट है, परजीवी होते हैं दूसरे जीवों पर रह करके। और जो परजीवी होते हैं दो प्रकार, दो कंडीशन आती है, एक आउटर और एक इनर, अर्थात कोई भी जीवधारी है उसके बाहर सतह पर से भी अपना भोजन लेते हैं, और कोई कोई फंगस ऐसे होते हैं, कवक होते हैं कि शरीर के अंदर वो अंदर होते हैं और वहाँ से अपना भोजन लेते हैं। तो जो आउटर होते हैं, आउटर टाइप के, उसमें एग्जाम्पल है इरिस्फी। कौन है दोस्तों? इरिस्फी से जिससे पाउडरी मिल्ड्यू, कौन सा पाउडरी मिल्ड्यू होता है दोस्तों। और इनर जो होते हैं, इनर पैरासाइट्स होते हैं, देखिए आउटर पैरासाइट तो इरिस्फी हो गया, इनर पैरासाइट कौन हो गया, जैसे पाइथियम और एल्ब्यूगो, एल्ब्यूगो कैंडिडा और पाइथियम, ठीक है दोस्तों। और जो सिम्बियोटिक में है इसका एग्जाम्पल कौन है, एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज के सदस्य ही जो है सिम्बियोटिक अपना सहजीवी संबंध है प्रदर्शित करते हैं। जैसे हमने बताया था अभी कि LICHEN जो है और माइकोराइजा है, ठीक है। माइकोराइजा क्या है दोस्तों कि उच्च कुल की जड़ों के साथ कवक का संबंध जो है वह संबंध माइकोराइजा कहलाता है, ठीक है। तो सिम्बियोटिक एसोसिएशन जो दिखाता है एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज के जो भी सदस्य होते हैं सब उसमें जो है इस सिम्बियोटिक एसोसिएशन देखने को मिलता है। सैप्रोफाइट्स में इसका एग्जाम्पल जैसे दोस्तों ये देखिए, सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों से कौन लेते हैं, जैसे Mucor, Mucor on horse dung, मतलब जो घोड़ा होता है घोड़े की लीद के ऊपर यह उगता है। तो जो उत्सर्जी पदार्थों पर हम कहेंगे दोस्तों कि जो भी जंतुओं के उत्सर्जी पदार्थों पर जो उगते हैं, सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थ हो जाते हैं, उत्सर्जी पदार्थ पर उगते हैं, उसके लिए एक टर्म दिया गया है कार्पोफिलस। कौन से फंगस होते हैं? कार्पोफिलस होते हैं। जो सैप्रोफाइट्स होते हैं कार्पोफिलस कहलाते हैं, ठीक है दोस्तों, क्योंकि उत्सर्जी पदार्थों पर ये उगते हैं। तो चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ एक टर्म आ रहा है दोस्तों प्रीडेसियस फंजाई। वो तीनों को छोड़कर पैरासाइट और सिम्बियोटिक और सेप्रोफाइट को छोड़कर एक टर्म आ गया यहाँ पर प्रीडेसियस फंजाई, अर्थात परभक्षी। परभक्षी दूसरों का ये भक्षण कर जाते हैं, जैसे डैक्टिलेला और जूफेगस। डैक्टिलेला और जूफेगस ये क्या होते हैं? प्रीडेसियस फंगस होते हैं। तो दोस्तों इसको आप दोनों को जरा ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डैक्टिलेला और जूफेगस ये दोनों प्रीडेसियस फंगस होते हैं, ठीक है। तो कुछ और जो फंगस होते हैं, सभी फंगस में हम आपको बता दें इनके जो बॉडी होती है, स्ट्रक्चर होता है, ये एक कोशिकी से लेकर के बहुकोशिकी होते हैं, अर्थात यूनिसेलुलर से मल्टीसेलुलर तक होता है। इनकी जो बॉडी होती है, इनकी संरचना होती है, एक कोशिकी से लेकर के बहुकोशिकी संरचना बनाते हैं। एक कोशिकी फंगस कौन होते हैं दोस्तों? वो होते हैं ईस्ट।
कौन से हैं? एक कोशिकी का एग्जाम्पल है ईस्ट, और जो बहुकोशिकी हैं, बहुकोशिकी का एग्जाम्पल है हनी फंगस। लार्जेस्ट, एक लार्जेस्ट फंगस होता है दोस्तों, जो हनी फंगस होता है, आर्मिलेरिया होता है। क्या होता है ये? आर्मिलेरिया। इसे तो सबसे छोटा ईस्ट है। और ईस्ट की विशेषता हम आपको बता दें कि यह जो ईस्ट होता है दोस्तों, इससे एक एंजाइम निकाला गया था, वह है जाइमेज एंजाइम। कौन सा दोस्तों? जाइमेज एंजाइम निकाला गया था ईस्ट से। और ईस्ट में एक बात और है कि यह rich vitamin B, vitamin B सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है किसमें? ईस्ट में। ईस्ट में विटामिन बी सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। ईस्ट से ही जाइमेज एंजाइम निकाला जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है। और ईस्ट का प्रयोग कहाँ होता है? Used in production of bread and beer. इसका जो है यूज कहाँ होता है दोस्तों? ब्रेड बनाने में और बियर बनाने में इनका यूज होता है। ठीक है दोस्तों, जैसा मैंने बताया इसको सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी कहा जाता है। तो मल्टीसेलुलर हनी फंगस मैंने बताया, यूनिसेलुलर में ईस्ट। ठीक है, ईस्ट की विशेषता भी बताया। अगला पॉइंट्स है कि जो कवक की सेलवाल होती है, कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो कवक की जो कोशिका भित्ति होती है दोस्तों, हम आपको बता दें वह बनी होती है काइटिन अथवा फंगस सेलुलोज की बनी होती है। काइटिन अथवा फंगस सेलुलोज की बनी होती है कवक की कोशिका भित्ति। यहाँ अपवाद हम आपको बता दें फाइकोमाइस्टीज अथवा उमाइस्टीज आप कहिए, इनमें सेलवाल जो है सेलुलोज की बनी होती है। वैसे तो काइटिन और फंगस सेलुलोज की होती है, लेकिन यहाँ पर फाइकोमाइस्टीज और उमाइस्टीज आप कहिए, इसमें जो कोशिका भित्ति होती है वह किसकी बनी होती है? सेलुलोज की। यह आप ध्यान रखिएगा, एक्सेप्शन है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट है कि इसका जो कवक का स्टोर्ड फूड मटेरियल, संचित भोज्य पदार्थ क्या होता है? कवक में संचित भोज्य पदार्थ क्या होता है? तो कवक का संचित भोज्य पदार्थ होता है दोस्तों ग्लाइकोजन अथवा फैट। ग्लाइकोजन अथवा फैट इसका संचित भोज्य पदार्थ होता है, ग्लाइकोजन के रूप में होता है। और यह कवक कहाँ पाया जाता है दोस्तों, हम आपको बता दें, जो कवक होता है जल में भी होता है, थल में भी होता है, वायु में भी होता है। जल थल वायु है ना, अर्थात जलवायु थल कह दीजिए। यह गर्म स्थानों पर भी होता है, नरम स्थानों पर भी होता है, जंतुओं पर भी होते हैं, ये पौधों पर होते हैं। अब इतनी जगह पा गए तो हम कह सकते हैं कि जो फंजाई होते हैं सर्वत्र विद्यमान होते हैं, सब जगहों पर विद्यमान होते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट्स हमारा क्या कह रहा है, चलिए अगले पॉइंट्स की ओर हम बढ़ते हैं। अगला पॉइंट्स क्या कह रहा है देख लिया जो, थोड़ा अगले पॉइंट्स की तरफ बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा ये कह रहा है fungi is made up of hyphae. Fungi किसके बने होते हैं दोस्तों? हाइफी के बने होते हैं। हाइफी क्या है? जो भी जो संरचनाएं, जो कोशिकाएं होती हैं उन्हें हाइफी नाम देते हैं। और यह लंबी पतली और धागेनुमा संरचनाएं होती हैं, लंबी पतली और धागेनुमा संरचनाएं होती हैं हाइफी। इसका सिंगुलर होता है एक वचन, हम आपको बताते हैं उसे कहते हैं हाइफा। क्या कहते हैं? हाइफा। और इन्हीं के द्वारा हम आपको बताते हैं जो लंबी पतली धागेनुमा संरचनाएं होती हैं, इस हाइफा इसी को कहते हैं माइसीलियम। इससे मिलकर मिलकर के क्या बनते हैं दोस्तों? माइसीलियम। ठीक है, ये माइसीलियम होते हैं। ये जो लंबी पतली धागेनुमा संरचनाएं होती हैं उसे क्या कहते हैं दोस्तों? माइसीलियम। माइसीलियम क्या है? एक जाल जैसी संरचना होती है। कैसी होती है? जाल जैसी संरचना। और इसमें जो ये धागेनुमा संरचनाएं होती हैं दोस्तों, ये दो प्रकार की होती हैं, एक तो सेप्टेट होती हैं और एक एसेप्टेट। सेप्टेट और एसेप्टेट। अब जानते हैं सेप्टेट क्या है?
इसमें पटयुक्त होते हैं, एसेप्टेट का मतलब पटविहीन। अब देखिए सेप्टेट का ये देखिए हमने बनाया है यहाँ पर फिगर कि सेप्टेट होते हैं, अर्थात इसमें कुछ ऐसी संरचनाएं दोस्तों इस तरीके से डिवाइडेशन होता है, तो इसे कहते हैं सेप्टा बन गया। क्या है ये? सेप्टा है, तो सेप्टा बन गया। अब यहाँ पर जो भी हम चलेंगे देख रहे हैं सेप्टेट में, इसमें इसका एग्जाम्पल सेप्टेट प्रकार के फंजाई के एग्जाम्पल हैं एस्कोमाइसिटीज का सदस्य, बेसिडियोमाइसिटीज का सदस्य और ड्यूटेरोमाइसिटीज का सदस्य। ये तीनों प्रकार के जो सदस्य हैं दोस्तों, हम आपको बता दें ये जो है सेप्टेट के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अब हम एसेप्टेट की बात करते हैं, किसकी? एसेप्टेट की बात करते हैं। तो जो एसेप्टेट फंगस होते हैं इसका एग्जाम्पल है फाइकोमाइसिटीज। कौन सा दोस्तों? फाइकोमाइसिटीज। इसमें आप देख रहे हैं कोई सेप्टा, इस प्रकार से कोई सेप्टा इसमें नहीं बना है दोस्तों, ठीक है। तो ये एसेप्टेट है। चलिए एक क्वेश्चन ये अब आया, बार बार आया है कि बेस्ट डीकम्पोजर्स कौन होते हैं? बेस्ट डीकम्पोजर्स कौन होते हैं? तो बेस्ट डीकम्पोजर्स होते हैं बेसिडियोमाइसिटीज के सदस्य। कौन से दोस्तों? बेसिडियोमाइसिटीज के सदस्य। और एक बात यहाँ हमने पॉइंट नहीं नोट किया दोस्तों, हम आपको बता दें एक क्वेश्चन और भी बार बार जो पूछा गया है वह है sexual reproduction absent in, sexual लैंगिक जनन किस समूह के सदस्य में अनुपस्थित होता है? तो आपको बता दें sexual reproduction absent in deuteromycetes. कौन सा दोस्तों? ड्यूटीरोमाइसिटीज। ड्यूटीरोमाइसिटीज के सदस्यों में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। ड्यूटीरोमाइसिटीज के सदस्य में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है दोस्तों। तो ये बेस्ट डिकम्पोजर कौन है? बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक है, ध्यान रखिएगा जरा। अब चलते हैं आगे, आगे हम बात करते हैं बेस्ट डिकम्पोजर बता दिए बेसिडियोमाइसिटीज। अगला पॉइंट्स है कि प्रोटीन किसमें सर्वाधिक मात्रा में होती है, किस कवक में? तो यह मशरूम। मशरूम में हम आपको बता दें दोस्तों कि इक्यावन से तिरपन परसेंट प्रोटीन उपस्थित होती है, इक्यावन से तिरपन परसेंट प्रोटीन उपस्थित होती है। अच्छा, तो ये जो मशरूम होते हैं, मतलब ये जो फंगस होते हैं, कौन सी इसकी प्रजाति है, खाने वाली होती हैं, एडिबल मशरूम कौन होते हैं, एडिबल। तो एडिबल मशरूम ये दो हैं दोस्तों, एगेरिकस है और मॉर्केला। एगेरिकस और मॉर्केला एडिबल मशरूम है, इसे भी आप ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है यहाँ पेनिसिलिन। पेनिसिलिन दोस्तों हर जगह पूछा जाता है कि फर्स्ट एंटीबायोटिक कौन सा है, तो फर्स्ट एंटीबायोटिक कौन है दोस्तों, प्रतिजैविक, वो है पेनिसिलिन। और पेनिसिलिन किससे प्राप्त किया जाता है दोस्तों? यह कवक से, कवक से प्राप्त किया जाता है। इसकी खोज, पेनिसिलिन की खोज किसने किया था? तो इसकी खोज किया था फ्लेमिंग ने 1928 में। पेनिसिलिन की खोज किया था, पेनिसिलिन को सबसे पहले डिस्कवर्ड किया था किसने? फ्लेमिंग ने 1928 में। और इसको किससे प्राप्त किया था, किससे निकाला था? तो वह है पेनिसिलियम नोटेटम और पेनिसिलियम क्राइसोजीनियम, ठीक है। तो जो पेनिसिलिन प्राप्त किया जाता है पेनिसिलियम नोटेटम और पेनिसिलियम क्राइसोजीनियम, ये जरूर ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इनकी इस खोज के लिए, पेनिसिलिन की इस खोज के लिए जो फ्लेमिंग हैं, इनको नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। कब? 1945 में। 1945 में इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। दोस्तों अभी ये कवक थोड़ा सा लंबा टॉपिक है, इसलिए हम कोई हम जो है इस एक लेक्चर में नहीं समाप्त करने वाले हैं। अभी जैसे बहुत सारी बातें करनी है, कुछ उपनाम हैं, इसके रिप्रोडक्शन के बारे में बात करना है, इसके लाइफ साइकिल के बारे में बात करना है, इसको इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में बात करना है। तो इसका एक टॉपिक हमारा एक वीडियो और है दोस्तों, उस वीडियो का आप इंतजार करें, बहुत जल्द ही दूसरा भी वीडियो हम लेकर के आने वाले हैं। तो अभी जैसे माइकोराइजा है, L S D, L S D भी बहुत पूछा जाता है, जैसे किससे प्राप्त होता है, क्लेविसेप्स परप्यूरिया से। तो ऐसे ही क्वेश्चंस कुछ हम अगले वीडियो में भी लेकर के आने वाले हैं। चलिए आज के वीडियो में बस यहीं तक रखते हैं दोस्तों। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद लगा हो, अगर अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही हम रखते हैं। अगर आपको कोई सुझाव हो तो आप कमेंट करके हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ठीक है। चलिए ओके, थैंक यू दोस्तों।